भारत के अत्यन्त लुकप्रिया और यशस्विय प्रधानमिंत्री आधनिया नरेंद्र मोदी जी हमारे बहुती कर्मठ और परिश्वमी राष्ट्री अध्यक्ष आधनिया अमित्शाह जी आधनिया राजनाद जी आधनिया अरुण जी आधनिया थामरचन जी आधनिया रामलाल जी मीडिया के मित्रों और इस कारकम में उपस्थित मेरे बहुत इसने ही भाईयों और बहनों सबसे पहले मैं मीडिया के मित्रों से यह अनुरूज करना चाहूंगी कि हमारे शीर्शक और दूसरे पार्टियों के शीर्शक का अंतर समझें बाकि सभी पार्टियों ने अपना घोशना पत्र प्रस्तुत किया है एकमात्र भारतिय जनता पार्टी है जो संकल्प पत्र लेकर आई है घोशना पत्र लेकर नहीं इसलिए आज हम हमारे सामने घोशनाई करने नहीं आये हैं बलकि इन संकल्पों को पूरा करने का ब्रत लेने के लिए आये हैं और मुझे विश्वास है कि देश हमारी बातों पर इसलिए भरोसा करेगा कि 2014 में जो हमने कहा उससे कहीं ज्यादा करके दिखाया अभी अमिद जी ने कुछ आंकड़े आपके सामने रखे जो पांच वर्षों के विकास को दर्शाते हैं लेकिन मित्रों विकास की गाथा इस सरकार की इतनी लंबी है कि अगर हम सब उसमें कुछ न कुछ जोडते जाएं तो भी वो पूरी नहीं हो सकती है मैं कुछ ऐसे आंकड़े आपके सामने रखना चाहूंगी जो अंतर राश्ट्री जगत में लोगों को चौका रहे हैं जब मैं इंटरनेशनल स्वोड़ा से कहती हूँ कि हमने 34 करोड नए बेंक खाते खो ले हैं और यह विश्वकास सबसे बड़ा आर्थिक समावेश है तो लोग चौक जाते हैं जब मैं उन्हें पुरानी सरकार की तुलना करके अपनी सरकार का अधियन देती हूं कि पुरानी सरकार में हमारे आप 12 किलोमीटर हाइवेस पर डे बनते थे दिन बनते थे और आज 29 किलोमीटर पर डे बन रहे हैं तो वो चौक जाते हैं जब मैं उन्हें बताती हूं कि हमारे रूर लोड पिछली सरकार में 69 किलोमीटर पर डे बनती थी और आज 134 किलोमीटर पर डे बन रही है तो वो चौक जाते हैं जब मैं उन्हें डिजिटल इंडिया के अंदर की प्रगती बताती हूं, कि पहले हमारे हाँ, केवल 69 गाउं, 59 विलेजिस वर कनेक्टेड विद ऑप्टिक फाइबर, और आज 1,16,000 गाउं में ऑप्टिक फाइबर बिच चुका है, तो वो चौक जाते हैं। जब मैं उन्हें बताती हूं, कि हमारे देश में कॉमन सर्विस सेंटर पहले 83,000 ते, 83,000 और अब 3,000,000 से ज़्यादा बन गए हैं, तो वो चौक जाते हैं। जब मैं उन्हें बताती हूं, कि पहले देश में मुबाईल पॉन बनाने की केवल मुबाईल दो फैक्ट्रियाँ थी एग, आज भारत में 27,000,000,000 precis अब्षाइबर, बिचुक टंक उपर उचल कर हम अब 77 ने स्थान पर पहुंच गए हैं तो वो चौक जाते हैं और अंतर राश्टी जगत के लोग developing countries में विकास शील देशों में फिक्षा और स्वास्त के खेत्र में क्या हो रहा है इसे जानने के लिए बहुत उत्सुक होते हैं जब मैं उन्हें बताती हैं और जब मैं शिक्षा के खेत्र में उन्हें बताती हूं कि हमारे हैं 14 IIT, 7 IIT, 7 IIM, 1 NIT, 103 केंद्रिय विध्याले और 62 नवुदय विध्याले खोले गए हैं तो वो चौक जाते हैं और इससे भी ज्यादा जो बात मैं अंतर राश्टी इसकर पर बताना चाहती हूं कि भा अभुत्प और भारत की प्रतिष्ठा मोदी जी के नित्रत में जितनी बढ़ी है उससे पहले कभी नहीं बढ़ी थी और मैं इसका उधारन देना चाहती हूं कि पिछले पांच वर्षों में हमारे पुद्धान मंत्री जी को पांच बड़े पुरसकारों से नवाजा गया ह साओधी अरब ने अपने यहां का हाइस सिविल और पुद्धान मंत्री को दिया पलस्टीन ने अपने यहां का सबसे प्रतिष्ठ सबसे बड़ा सिविल और पुद्धान मंत्री जी को दिया अभी तीन दिन पहले आपने देखा युनाइटेड अरब एमिरेट्स ने अपन साइक पुराश्ट की एक संस्था ने जलवायू परिवर्तन में अभूत्पूर्व काम करने के लिए पुद्धान मंत्री जी को नक्षे से मिटाई हो जाएगी पुद्धान मंत्री मोदी की विदेशनीती में अरब जगत कहीं दिखेगा नहीं मैं आपको कहना चाहती हूँ साओधी अरब में जनादरिया फेस्टिवल होता है जो किछले 32 सालों से हो रहा है पहने बार भारत को गेस्ट अफ ओनर के रूप में सम्मानित करने का काम साओधी अरब में हुआ और सबसे बड़ा प्रमान है OIC का इन्वाइट Organization of Islamic Countries ये 57 देशों का समुह है साइंत राष्ट के बाद सबसे बड़ा देशों का समुह हूँ और ये केवल इस्लामिक राष्टों का समुह है अभी अरुन जी बात कर रहे थे कि हमने कुटनितिक तोर पर अलग ठलग कर दिया अरे केवल विश्व में अलग ठलग नहीं किया मित्रो उनके अपने इस्लामिक राष्टों के बीच में अलग ठलग करने में कामियावी हासिल की है OIC के एक प्रिष्ट भूमी में आपको बता दू ये 1979 में बना था OIC Organization of Islamic Conscience 1969 में इनके पहली Conscience रबात में हुई थी मुरुकों में उस समय भी भारत को invite किया गया था पाकिस्तान में उनकी participation का विरोध किया और वहां के आयोजेक मान गए कि हम भारत को participate नहीं करने देंगे बिना भाग लिए भारत वहां से अपमानित होकर वापिस लौता था पच्यास वरस बाद कालचकर घूमा है अभी जो आबुदावी में YC की meeting हुई वो उनकी स्वर्ण जैन्ती meeting थी स्वर्ण जैन्ती conference थी 50th anniversary और वहां जब उन्होंने हमें invite किया फिर पाकिस्तान ने विरोध किया और अंत में ये लिखके भेज़ दिया कि अगर आप भारत को दावत नामा देंगे ये imitation रद नहीं करेंगे तो हम founder member होते हुए भी इसमें नहीं आएंगे और UAE ने उन्हें कहा आपकी मर्जी अगर आप नहीं आना चाहते तो मत आईए लेकिन हम भारत के imitation को रद नहीं करेंगे और आप सब ने देखा कि पाकिस्तान की कुरसी खाली थी और भारत मंच पर आसीं उठा ये ऐसे ही नहीं हो गया ये जो हमारे विपक्षी कहते हैं कि मोदी जी विदेश यात्रा जाते हैं क्या लेकर आते हैं ये है मोधी जी के विजेश यात्रा की उपलब्धी के सारे देशों से उन्होंने इतने अच्छे रिष्टे बनाए है कि OIC के 57 देशों में से 56 देशों ने कहा पाकिस्तान नहीं आता तो नहीं आए लेकिन भारत का इंविटेशन रद नहीं किया जाएगा इसलिए मैं आज आप से कहने आई हूँ कि देश हमारी हर बात पर विश्वास करेगा पिछले पांच वर्षों के इतिहास में जो क्रेडिबिलिटी जो विश्वस्नियता हमने कमाई है उसी के आधार पर हम ये संकल्प पत्र लेकर आएं लेकिन मैं मीडिया के मित्रों से एक और निवेदन करना चाहूँगी जैसे वो शीर्षक का अंतर देखें ऐसे ही वो हमारे संकल्प पत्र की तुलना बाकी पार्टियों के घोशना पत्र से जरूर करें बित्रों हम राष्ट को पूर रूप से सुरक्षित रखने की बात कर रहे हैं और कॉंग्रेस का मैनिफेस्टों कहता है हम देशत द्रों को ये कानून को समाप्त कर देंगे यानि वो देशत द्रों को अपराद मानने से इंकार कर रहे हैं हम राजनेतिक स्थिर्ता के नाम पर मजबूर सरकार लाने की वकालत कर रहे हैं और वो गचबंदन के नाम पर मजबूर सरकार बनाने की वकालत कर रहे हैं हम देश में अभूत पूर्व विकास की गंगा बहाने की बात कर रहे हैं और वो विकास के नाम पर पूरी तरह मौन साधे हुए हैं। हम लोग कल्यान के लिए हर वर्ग के कल्यान की बात कर रहे हैं। वो कुछ वर्गों के तुष्टी करण की बात कर रहे हैं। मैं चाहूंगी के मीडिया के मित्र एक तरफ हमारा संकल्प पत रखें। दूसरी तरफ दूसरी पार्टियों का घोशना पत रखें। तो उन्हें पता चलेगा कि मोदी जी देश की नब्ज पहचानते हैं। राहूल गांदी देश की नब्ज नहीं पहचानते। बाकी पार्टियों के लोग देश की नब्ज नहीं पहचानते। तो जिन्होंने देश की नब्ज को समझ कर पहचान कर अपना संकल्प पत्र बनाया है जना देश उसी को मिलेगा इसी विश्वास के साथ मैं अपनी बात समप करती हूं और इस संकल्प पत्र पर आप तिपणी करें दूसरों की तुलना के साथ ये पुन्हे निवेदन करती बहुत बहुत धनिवास निवेदन करती हूं